जन गर्णवन जो आज भारत के राष्टगान के नाम से जाना जाता है उसकी रचना भारत की सतंतता से 36 साल पहले होई थी वो भी एक बेंगौली गीत भारतों भाग्यों विधाता के रूप में सन 1942 में सुभाश चन भोस की इंडियन नैशनी आर्मी ने इसे हिंबी में ढाल के अपना राष्टेगान बनाया भारत के लिए एक राष्टेगान क्यों जरूरी था याने गण्यम माने में ऐसी क्या खास बात थी कि इसे चुना गया तो चलिए जानते हैं कभी लेखक संगीतकार और भारती समाच के एक जाने माने घटक गुरू देव रविंद्रनाठ टैगौर के कई चहरे थे देश के पहले नौवल लॉरेट ने वो गीत लिखा जो एक दिन हमारा राष्टेगान बन गया भारत की आजादी और नई पहचान की घटना में टैगौर ने अपने कलम को अपना ओजार बना दिया अपनी रचनाओं से उन्होंने एक मौडर्न सिक्षक आजाद और एक जुट भारत का सपना बुनकर देशवाशियों की आँकों में भर दिया 27 दिसंबर 1911 के दिन कैलकता में इंडियन नैशनल कॉंग्रेस का दूसरा सैशन हुआ था जहां लोगों ने पहली बार ये गाना सुना था जन गण मन अधिनायक जया है ये गीत भारत की जनता के मनु के संब्राट और भाग्य विदाता को नमन करता है गीत के बोल और उनमें गुथे हुए ब्रिटिस्ट इंडिया के कई राज्यों के नाम की बज़े से ये गीत देश के लोगों नेताओं और सतंतता से नानियों क दिलों पर छा गया इस गीत के तीन तशक्वात सबसे पहले नेताजी सुभाष चन बोस थे जिन्हों ने इसे राष्टेगान का दर्जा दिया 1942 में जब वो जर्मनी में इंडियन नेशनल आर्मी यानि आयने के जवानों को ब्रिटिश आर्मी से लड़ने की ट्रेनिंग दिला रहे थे तब ही उन्हें महसूस हुआ कि अपनी फौच का होसला बढ़ाने के लिए और सम्मे एकता जगाय रखने के लिए देशवक्तिगी संजीद की जरूरत है आयने के सिपाई एंजी गन पुले जिन्होंने नेता जी पे एक किताब भी लिखी है उनका कहना है कि वर्लिन की उस मिटिंग में संजीदगी और जोश के साथ ये तर्क हुआ कि जन गड़मन वही इस ने राष्ट के गान के लिए सबसे सही उम्मीद 11 सितंबर 1942 के रोज नेता जी ने जर्मन इंडियन सोसाइटी ऑफ हैंबर का उटगाटन किया इसी अपसर पर पहली बार भारत का ये लोग प्रिये गीत दुनिया के सामने उस देश की पहचान के रूप में गाया गया रास्तेगान ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पेश करने का काम दिया 1947 में हिंदी टांसलेशन शुब सुख चैन को आयने के कैप्टन राम सिंग ठाकुर ने एक मिलिटरी बीट के साथ कंपोस किया टैगोर के लिखे बेंगोली गीत में पांच इस्टेंजा थे आयने के हिंदी तराने में तीन और आज के ऑफिशल नेश इस गीत को टैगोर ने खुद इंग्लिश में ट्रांसलेट किया था जिसे मॉर्णिंग सॉंग ऑफ इंडिया कहा जाता है 28 फरवरी 1919 को कलकत्ता के बाहर इसे पहली बार आंदरप्रदेश के मदनापली शहर के दा औसौफिकल कॉलिज में टैगोर ने खुद गाया था 1944 में जहां भारत में आजादी और पहचान का अलग संगर्ष जारी था ऐसे वक्त में बिमल रॉय ने अपनी बंगौली फिल्म उद्यय पर पथे भारतो भाग्या बिधाता को शामिल किया था 1945 में उन्होंने इसी कहानी को हिंदी फिल्म हमराही में फिल्माया और फिर एक बार टैगोर का वो बंगाली गीत बड़े परदे पर चला आखिरकार जब देश आजाद हुआ तो इस नए देश अंतरास्तिय अपसरो और उस सबों पर पेश करने के लिए एक ओफिशल नैशनल एंथम की जरूरत पड़ी विदेशी सरकारे और वहां इंडियन अम्बैसी उस समय के कॉंस्टिट्यूट असेंबली से पूछने लगी की खास मोगों पे इंडिया की तरफ से कौन सा गीत बजाया जाए अब एक ऐसा गीत चाहिए था जो की इस नए नवेले आजाद और एक जुट भारत की पहचान बने 25 अगस्ट 1948 की कॉंस्टिट्यूट असेंबली सेशन में पंडित जवाहर लाल नहरू ने कहा जन गण मान को थोड़ी सी अलग धुन के साथ INA में पहले ही साउथ इस्ट एशिया में भारत का राश्टेगान बनाया था और भारत में भी ये गीत कुछ हद तक लोगप्रिये बन चुका है और इस तरह आखिर 24 जून 1950 के रोस कॉंस्टिट्यूट असेंबली ओफ इंडिया के लास्ट सेशन में असेंबली के प्रेसिडेंट और भारत के पहले प्रेसिडेंट डॉक्टर राजेंदर प्रसाद ने जन गण मन को इंडिया का ओफिशियल नेशनल एंथम भूशित किया जन गण मन में सभी भारतियों को मिलाने की हमें अपने मनसूबों याद दिलाने की और अपने देश के लिए मर मिठने का जोश जगाने की ताकत है ये देश को बनाने वाले नेताओं की पूजी है हमारे और हमारी आने वाली पीडियों के लिए एक ऐसे देश के लिए जिसे खून पसीने से बनाया गया है और जो अपने मुकत्तर के लिए तैयार खड़ा है